हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का डाउटनट लाइव पे एंड सभी को वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। आज का जो लेक्चर है बेटा थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, ठीक है, क्योंकि नीट के लेक्चर के अंदर हमने थोड़े से सब्जेक्टिव क्वेश्चंस डाले हैं एंड उससे हम एक पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को समझेंगे एंड उसके अंदर से कैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बन सकते हैं एग्जाम में, यानी कि वहाँ से कैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ सकते हैं नीट के अंदर, हम उसकी बात करेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का हम ध्यान रखेंगे और देखते हैं कि आज के लेक्चर में हम क्या-क्या इंक्लूड कर रहे हैं और क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आपका आराम से एक कॉन्सेप्ट तो कवर हो ही जाएगा यहाँ पे। एंड यहाँ पे देखो, चलो तो सबसे पहले तो अपना क्विज है बट उसको बाद में करेंगे, उससे पहले हम आते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड्स पे। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन है, state different modes of transport of CO2। CO2 का ट्रांसपोर्ट जो है वो कैसे आता है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। एंड डिस्कस करेंगे तो यहाँ पे हम देखेंगे कि किस तरीके से हमारे इस क्वेश्चन से, क्योंकि यहाँ पे बेसिकली होगा क्या, अगर आप लोग नीट के साथ साथ बोर्ड्स की प्रिपरेशन वगैरह कर रहे हैं, अपने इलेवेंथ क्लास के एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो भी हो जाएगा। एंड अगर आप लोगों की नीट की प्रिपरेशन चल रही है तो वहाँ के भी क्वेश्चंस पता लग जाएँगे, ठीक है। तो वो स्टूडेंट्स जो ट्वेल्थ के एग्जाम्स के लिए अपीयर होंगे, जिनके एग्जाम्स अभी तक नहीं हुए हैं, स्पेसिफिकली उनके लिए भी है ये लेक्चर्स, एंड जो नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं साथ साथ उनके लिए भी है, ठीक है। चलो तो देखते हैं बेटा जी इस लेक्चर के अंदर क्या क्या हम देखेंगे और कैसे कैसे करेंगे चीजें। ये अपना एक क्वेश्चन है, ठीक है। फिर आगे यहाँ पे अपने और भी क्वेश्चंस हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और कुछ क्वेश्चंस ऐसा नहीं है हमने क्या कहते हैं वो भी लगाए हैं, अपने ऑब्जेक्टिव भी लगाए हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो एक टॉपिक अपना ये वॉल्यूम्स के ऊपर हो जाएगा और इसी वजह से मैंने वॉल्यूम्स का पूरा का पूरा यहाँ पे चार्ट लगा दिया है ताकि हम हर तरीके के वॉल्यूम्स को डिस्कस कर सकें। एंड यहाँ पे देखो जैसे क्वेश्चन दे रखा है कि अरेंज करना है वॉल्यूम्स को उनकी अमाउंट के बेसिस पे या किस तरीके से उनका वो होता है उस बेसिस पे अरेंज करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, चलो तो अब यहाँ पे देखो ब्रीदिंग का कॉन्सेप्ट जो है वो हमसे पूछा गया है। तो अगर मैं इस कॉन्सेप्ट को समझाऊँगा तो आप लोगों के नीट के ऑलमोस्ट जितने भी डाउट हैं वो कवर हो जाएँगे, क्योंकि मैंने इसको काफ़ी डिटेल में यहाँ पे लगाया है, ठीक है। और मुझे लगता है कि यहाँ पे जिन सारी, जिन भी तरीके की सारी कन्फ्यूजन यहाँ पे स्टूडेंट को हो सकती है मैंने उसको इंक्लूड करने की सोची है और सब कुछ इंक्लूड किया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे और तो डिस्कस करते हैं, चलो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर, ठीक है। और लेक्चर में सबसे पहला हमारा ये जो क्वेश्चन है इसमें हम बात करेंगे ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2 की। अब आप सोच रहे होंगे सर आपने ट्रांसपोर्ट ऑफ O2 के ऊपर क्वेश्चन क्यों नहीं लिया है। ट्रांसपोर्ट ऑफ O2 के ऊपर भी मैंने क्वेश्चन लिया है, बट देखो O2 का transport is very very easy. उसमें सिंपली क्या बोला गया है कि हाँ भाई ninety three पर, अ, नाइन्टी सेवन परसेंट जो O2 होता है अपना, एक मिनट, हाँ जी, तो ट्रांसपोर्ट ऑफ O2 के लिए क्या बोला गया है कि भाई 97% जो अपना O2 होता है it is transported at, uh, as oxy haemoglobin, oxy haemoglobin के फॉर्म में ट्रांसपोर्ट हो जाती है। और 1 से 3% जो होता है हमारा it is transported as dissolved in plasma, dissolved in plasma, simple.
ठीक है, अब उसमें एग्जाम में क्वेश्चन भी जो बनते हैं ऑक्सीजन के ऊपर वो कहाँ पे बनते हैं या किस तरीके से बनते हैं कि भाई ऑक्सी हीमोग्लोबिन जो होता है, ठीक है, इसमें हीमोग्लोबिन की बात हो रही है, तो ये जो हीमोग्लोबिन है इसके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं कि हीमोग्लोबिन के अंदर कितने आ, आ, कौन सा अपना एफ ई प्रेजेंट होता है, कौन सा अपना आयरन प्रेजेंट होता है, एफ ई टू प्लस वाला, एफ ई थ्री प्लस वाला, कितने मॉलिक्यूल्स ऑफ ओ टू को एक हीमोग्लोबिन कैरी करता है, तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो थोड़े से कम क्वेश्चन बनते हैं कंपेयर टू यहाँ पे in case of, uh, transport of C O two यहाँ पे ज़्यादा बनते हैं, क्योंकि यहाँ पे मेथड्स जो हैं, ठीक है, uh, ऑक्सीजन से ज़्यादा हैं, तो इसको थोड़ा ध्यान से देखेंगे। और थोड़े से इसके मेथड्स जो हैं कॉम्प्लिकेटेड हैं। पहला मेथड सेम, कौन सा, डायरेक्टली यहाँ पे सी ओ टू जो होती है वो डिसॉल्व कर जाती है किसके अंदर, इन प्लाज्मा। ठीक है, इन प्लाज्मा। तो अब देखो ऑक्सीजन भी प्लाज्मा के थ्रू डिसॉल्व होकर ट्रांसपोर्ट हो रही है, सी ओ टू भी प्लाज्मा के थ्रू डिसॉल्व होकर ट्रांसपोर्ट हो रही है। फर्क क्या है बेटा, फर्क क्या है, ऑक्सीजन का percentage was around one to three percent and यहाँ पे हमारे, अ, कार्बन डाइऑक्साइड का percentage equal to approximately seven percent. Seven percent of C O two जो होता है it is transported, uh, via plasma. क्यों भाई? क्योंकि जाहिर सी बात है कि यार ये पॉइंट जो है ये हमें बताता है कि सी ओ टू जो होता है इट इज मोर सॉल्युबल और मोर डिसॉल्युबल। ठीक है, वो प्लाज्मा में इजीली सॉल्युबल हो जाती है, प्लाज्मा डिसॉल्व कर जाती है, तो ज़्यादा ट्रांसपोर्ट उसका होता है। तो ये बेसिक पॉइंट फर्स्ट वाला इट इज सेम, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, अगर आपको नहीं दिख रहा तो इसको हम जूम कर देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ओ टू जो है सेवन परसेंट जो है it is dissolved C O two gas. ठीक है, आगे बढ़े। अच्छा, नेक्स्ट बेटा जी हमारे लिए क्या है, नेक्स्ट वाला भी हमारे लिए सिंपल है। नेक्स्ट वाला इज सिंपल, अपना सी ओ टू जो होता है ये भी हीमोग्लोबिन के साथ कॉम्प्लेक्स बनाता है। क्या, H B C O two, इसको हम क्या कहते हैं, कार्बा अमीनो हीमोग्लोबिन, और इस फॉर्म में ट्रांसपोर्ट होता है, कार्बा अमीनो हीमोग्लोबिन, और इस फॉर्म में इसका ट्रांसपोर्ट होता है। इस फॉर्म में हमारा twenty three percent of C O two का ट्रांसपोर्ट होता है। कितने परसेंट का, twenty three percent of C O two का। ठीक है, ये भी इजी है, इसमें भी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इस फॉर्म में सेवन परसेंट हो गया, इस फॉर्म में ट्वेंटी थ्री परसेंट हो गया। जो मेन तरीका ट्रांसपोर्ट होने का है या जिस तरीके से मेजर वे में सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट होता है वो क्या है, किस फॉर्म में, in form of bicarbonate ions, in form of bicarbonate ions. अब जरा इसकी बात करेंगे और थोड़ा सा अच्छे से करेंगे। देखो बेटा होता क्या है, ध्यान से देखेंगे होता क्या है। आरबीसीज के अंदर, आरबीसीज के अंदर प्रेजेंट होती है एक एंजाइम जिसका नाम क्या है, कार्बोनिक एनहाइड्रेस। कार्बोनिक एनहाइड्रेस।
अच्छा, अब कहेंगे सर इस एंजाइम का क्या काम है, इस एंजाइम का क्या काम है? एंजाइम का काम ये है कि हमारा यहाँ पे देखिए होता क्या है बेटा, ये अपना टिश्यू है, ठीक है, this yellow colour thing is tissue, ये हमारा कैपिलरी ब्लड है। तो अब होता क्या है, यहाँ पे देखेंगे ध्यान से, ये जो CO2 होता है ये डिसॉल्व करता है कैसे टिश्यू में से, अपना डिफ्यूज करता है कहाँ पे, कैपिलरी फ्लूइड में या कैपिलरी के अंदर, कैपिलरी से जाता है कहाँ पे, आरबीसीज के अंदर। आरबीसीज के अंदर यहाँ पे अपना क्या आ गया, कार्बन डाइऑक्साइड आ गया। अब आरबीसीज के अंदर, आरबीसीज के अंदर CO2 आ गया, वहाँ पे उनको मिलता है क्या, वाटर। और ये कार्बोनिक एनहाइड्रेस एंजाइम जो होती है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को कंबाइन करके चेंज कर देती है किसके अंदर, H2CO3 के अंदर। This H2CO3 is carbonic acid, carbonic acid, ठीक है। अच्छा, अब ये जो कार्बोनिक एसिड होता है, ये जो कार्बोनिक एसिड होता है, it is very unstable, it is very unstable. तो अब क्या होगा सर, ये अनस्टेबल है तो ये ब्रेक करता है किसमें, HC3O नेगेटिव प्लस में H पॉजिटिव में। तो ये देखिए ये बन गए हमारे बाइकार्बोनेट आयंस। अब ये प्रेजेंट है कहाँ पे, हमारे आरबीसीज के अंदर प्रेजेंट है, आई आरबीसीज के अंदर प्रेजेंट है। एक साथ सुन लो, उसके बाद सारी चीजें देखना। ये आरबीसीज के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, but they are highly mobile. Mobile यानी कि इनको आरबीसीज में रहने में खुशी नहीं मिलती, चैन नहीं पड़ता, तो ये आरबीसी से प्लाज्मा में, प्लाज्मा से आरबीसीज में यही करते रहते हैं, ठीक है। अच्छा ठीक है, अब होगा क्या, एक बार यहाँ पे इस पोर्शन को मैं जूम करके दिखाऊँगा, ये पोर्शन बहुत ही अच्छे तरीके से दिख रहा होगा। यहाँ पे देखो बेटा हो क्या रहा है, ये जो HC3O नेगेटिव जो है ये बन गया, उसके बाद इट इज डिफ्यूजिंग या कैसे it is moving out from RBC, ठीक है, और यहाँ पे देखो बाहर आ गया प्लाज्मा के अंदर। अब होता क्या है कि प्लाज्मा के अंदर ऑलरेडी नेगेटिव चार्ज आयंस हैं, जैसे कि Cl नेगेटिव। अगर HC3O नेगेटिव भी प्लाज्मा के अंदर जाएगा तो इट इज वेरी ऑब्वियस कि वहाँ पे नेगेटिव चार्ज बढ़ जाएगा और प्लाज्मा का जो आयन बैलेंस है, या कह सकते हैं जो भी आयन का डिस्ट्रीब्यूशन है वो खराब हो जाएगा। उसको मेंटेन करने के लिए बाहर से Cl नेगेटिव जो होता है वो अंदर आ जाता है। तो बेसिकली हम ये कहना चाह रहे हैं कि भाई यहाँ से HC3O नेगेटिव गया, अ, गया बाहर, उतनी देर में Cl नेगेटिव अंदर आ गया। तो इस मोमेंट पे दो आयंस का ट्रांसपोर्ट हो रहा है अंदर और बाहर, और we can say in opposite direction. तो यहाँ पे आप कह सकते हैं इनका ट्रांसपोर्ट होता है, या HC3O नेगेटिव और Cl जो होते हैं इनका ट्रांसपोर्ट जो होता है किस तरीके से होता है, एंटीपोर्ट होता है। एंटीपोर्ट इज अपोजिट डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट, सिम्पोर्ट इज सेम डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट, ठीक है। अब ये जो फिनोमिना है बेटा जी, इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, इसको हम ऊपर लिखा हुआ है वैसे क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं, और साथ ही साथ इसको हम बोलते हैं हैमबर्गर फिनोमिना।
हैमबर्गर फिनोमिना। रीजन क्या है हैमबर्गर बोलने का इसको? जो साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये फिनोमिना डिस्कवर किया था उनका नाम हैमबर्गर था, ठीक है। और यहाँ पे क्लोराइड का शिफ्ट हो रहा था इसलिए क्लो-, अ, इसलिए इसको क्लोराइड शिफ्ट भी बोल दिया और हैमबर्गर फिनोमिना भी कह दिया, ठीक है भाई। तो इस तरीके से सी-, अपने कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट होता है। द मोमेंट हमारा आरबीसी पहुँचता है कहाँ पे, लंग्स के पास, ठीक है, तो अपना ये जो बाइकार्बोनेट आयन होते हैं ये वापस अंदर आते हैं, ये फॉलो करते हैं अब रिवर्स पाथ, ठीक है। ये यहाँ से, यहाँ से पूरा का पूरा एक रिवर्स पाथ फॉलो, फॉलो करते हैं and they again form CO2, और ये जो CO2 होता है इसको बाहर निकाल दिया जाता है। तो तीन तरीके थे ट्रांसपोर्ट होने के, CO2 dissolved in plasma, as carbamino haemoglobin और in form of bicarbonate ions, ठीक है। अब इसके ऊपर से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं इस चीज को जरा समझ लें। चलो पहला क्वेश्चन बेटा कि कौन से तरीके से, कौन से तरीके से मिनिमम ट्रांसपोर्ट होता है CO2 का, मिनिमम ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2, पहला क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। नाउ सेकंड क्वेश्चन इज, uh, कि complex of carbon dioxide and haemoglobin is known as carbamino haemoglobin, ठीक है। अक्सर स्टूडेंट्स जो हैं इसको कंफ्यूज करते हैं किसके साथ, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन के साथ, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन के साथ। कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बेटा जो होता है it is complex of, uh, haemoglobin plus carbon monoxide, it is complex of haemoglobin and carbon monoxide, and carbamino haemoglobin is complex of carbon dioxide with haemoglobin. Cool है, आगे बढ़ते हैं। नाउ यहाँ पे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। Majority of, majority of CO2 is transported in which form? Bicarbonate ions form. अच्छा, बाइकार्बोनेट आयंस बनाने के लिए कह सकते हो बाइकार्बोनेट वाला जो रिएक्शन है वो करवाने के लिए एक एंजाइम इन्वॉल्व होती है, उस एंजाइम का नाम पूछ लेते हैं, ठीक है। तो क्या होगा उसका एंजाइम का नाम? कार्बोनिक एनहाइड्रेस, ठीक है भाई, carbonic anhydrase. H C three negative जो होता है कौन से आयन के रिस्पेक्ट में बाहर जाता है? तो सी एल नेगेटिव के रिस्पेक्ट में बाहर जाता है, ठीक है। एच सी थ्री के रिस्पेक्ट में कौन सा नेगेटिव अंदर आता है? सी एल नेगेटिव अंदर आता है, ठीक है भाई। इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं। दूसरा नाम क्या है इस फिनोमिना का? हैमबर्गर फिनोमिना कहते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं एक ही कॉन्सेप्ट से बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बनते हैं, ठीक है। और इस को, आ, कह लो कि इस वाले पोर्शन से एग्जाम में ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2 के वाले पोर्शन से एग्जाम में ज्यादा क्वेश्चन आया compare to transport of O2। वहाँ पे एक ही सिंपल सा क्वेश्चन बनता है कि हाँ भाई हीमोग्लोबिन के, आ, आ, हीमोग्लोबिन के अंदर कौन सा आयरन प्रेजेंट होता है, एफ ई टू प्लस और एफ ई थ्री प्लस, तो एफ ई टू प्लस। एक हीमोग्लोबिन कितने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल कैरी करता है? तो चार मॉलिक्यूल कैरी करता है। सॉरी, इसको हमें लिखना था ऐसे, O2 के चार मॉलिक्यूल्स कैरी करता है। बस यही क्वेश्चन आते रहते हैं वहाँ से। एंड वहाँ पे मेजोरिटी फॉर्म तो बच्चों को याद रहती है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन और प्लाज्मा कम फॉर्म में, ठीक है। Percentage is very important in transport of oxygen as well as in transport of carbon dioxide. आप लोगों से पूछ लेते हैं कि ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन जो है, ठीक है, उसके अंदर कितना परसेंट ऑफ हीमोग्लोबिन होता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन होता है, कितना परसेंट प्लाज्मा में होता है। ऐसे ही आपको उस तीनों के परसेंटेज याद रखने होंगे, वन परसेंट और ट्वेंटी थ्री परसेंट एंड यहाँ पे अपना क्या जाएगा सेवेंटी परसेंट। तो ये तीनों चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये एक अपना कॉन्सेप्ट हो गया ट्रांसपोर्ट ऑफ सी ओ टू। इसके अंदर जो क्वेश्चंस बन सकते थे हमने वो देख लिए। चलिए जी, तो स्टार्ट करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं और आते हैं अपने क्विज पे, ठीक है। हम क्विज देख लेते हैं यहाँ पे। चलिए जी, तो क्विज का पहला क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पे आने वाला है, ध्यान से रहेंगे और ध्यान से देखेंगे। ये रहा, there is a membrane covering the lungs called pericardium, perichondrium, pleural membrane, pleural membrane. ये गलती से पी एल यू फिर से टाइप हो चुका है, ये गलत है, तो it is pleural membrane and last is peritoneum, ठीक है। There is a membrane covering the lungs और उस मेम्ब्रेन का नाम आप लोगों को बताना है। और अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं एंड आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है तो आप लोगों को देखो ये डेफिनेटली पता होना चाहिए। एंड नीट की छोड़िए, अगर आप बोर्ड्स के एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको पता होना चाहिए। Now the pressure within the lungs is called partial pressure, intrapulmonary pressure, interstitial pressure या एल्वियोलर प्रेशर। लंग्स के अंदर जो प्रेशर होता है उसको हम क्या कहते हैं, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। The pressure inside lungs. चलिए, लंग्स के अंदर हमारा जो प्रेशर होता है वो क्या कहलाता है। ओके, तो टाइम यहाँ पे बेटा खत्म होता है। आते हैं पहले क्वेश्चन पे। कवरिंग किसकी? लंग्स की कवरिंग वो होती है अपनी प्लूरल मेम्ब्रेन। क्या होती है? Pleural membrane. ये लंग्स को कह सकते हैं डबल वॉल्ड लेयर है, डबल वॉल्ड लेयर है और प्रोवाइड करती है प्रोटेक्शन लंग्स को। ओके, इसका जो आउटर वाला पोर्शन होता है, आउटर पोर्शन जिसको हम कहते हैं क्या, पैराइटल प्लूरा, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे पैराइटल प्लूरा, और अंदर वाला पोर्शन इज विसरल प्लूरा, ठीक है। ये कांटेक्ट होता है किसके, ये किसके कांटेक्ट में होता है, रिब्स वगैरह के कांटेक्ट में होता है या मसल्स के वगैरह के, ये कांटेक्ट में होता है लंग्स के, और इन दोनों के बीच में प्रेजेंट होता है प्लूरल फ्लूइड जो उनको प्रोवाइड करता है क्या, प्रोटेक्शन, ठीक है। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे pressure within lung it's known as intrapulmonary pressure. Lungs के अंदर जो प्रेशर होता है, लंग्स के अंदर ठीक है, प्रेशर इनसाइड लंग्स, उसको हम कहते हैं इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर। तो ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। जब आप EXCHANGE OF GASES के बारे में पढ़ते हैं या ब्रीदिंग के बारे में पढ़ते हैं तो इस टर्म का यूज होता है, ठीक है, कि intrapulmonary pressure is high, intrapulmonary pressure is low, तो वहाँ पे ये टर्म यूज होता है। ओके, चलिए जी आगे आते हैं। ट्रांसपोर्ट ऑफ इसकी बात हो गई है। अब मेरे को एक सही सा क्वेश्चन, अच्छा ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है, बट इसको मेरे को समझाना है, बट मैं सोच रहा हूँ कि इसकी जगह मैं आप लोगों को बता दूँ कौन सा क्वेश्चन। यहाँ पे एक क्वेश्चन था, ये देखो, एक O2 के ऊपर भी, ट्रांसपोर्ट ऑफ O2 के ऊपर भी एक क्वेश्चन है कि मेजर परसेंट ऑफ, यानी कि 97% of O2 transported by RBCs in blood, how does the remaining percent 3 is transported. ठीक है, तो ये अभी यहाँ पे इस फॉर्म में दे रखा है, स्टेटमेंट फॉर्म में, इसी को आप एमसीक्यू फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। प्लाज्मा दे रखा होगा, आरबीसीज दे रखा होगा, डब्ल्यूबीसीज दे रखा होगा, अलग-अलग ऑप्शंस दे रखे होंगे। ठीक है, चलें आते हैं इस वाले कॉन्सेप्ट को समझते हैं अच्छे से। ये वॉल्यूम्स के कॉन्सेप्ट जो होता है, ठीक है, इंस्पायरेटरी वॉल्यूम, रेस्पिरेटरी वॉल्यूम, ठीक है, एक्सपायरेटरी वॉल्यूम और रेसिडुअल वॉल्यूम। इसके ऊपर बेटा बहुत सारे क्वेश्चंस आप देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर अगर देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठा करके देखेंगे तो वहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस इसके मिलने वाले हैं। ठीक है, चलो अब यहाँ पे देखो, सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप स्टार्ट करते हैं। रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स और कैपेसिटीज के बारे में जानेंगे। फर्स्ट जो होता है अपना वो होता है टाइडल वॉल्यूम। अब टाइडल वॉल्यूम क्या होता है, ठीक है, टाइडल वॉल्यूम क्या होता है, जब आप वॉल्यूम ऑफ एयर कोई, वॉल्यूम ऑफ एयर जब आप क्या करते हैं, इनहेल करते हैं और वी कैन से इंस्पायर करते हैं और एक्सपायर करते हैं during normal breathing, normal breathing, उसको हम क्या कहते हैं, टाइडल वॉल्यूम। इसका अमाउंट इज इक्वल टू कितना, इसका अमाउंट इज इक्वल टू 500 एम एल। ठीक है, यहाँ पे आप देख भी सकते हैं ये, ये क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तक इट इज 500, अपना एक मिनट को 1, यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सा गलत लेबल कर दिया है। ठीक है, चलो यहाँ पे बेसिकली जहाँ पे 1 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 4 है, यहाँ पे, ठीक है, तो 2 और 3 के बीच में कह सकते हो ये इट इज 2.5, 2.5 ये वाला पोर्शन है। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो देख सकते हैं आप, ये अपना क्या है, वॉल्यूम ऑफ एयर एक्सपायर्ड और इंस्पायर्ड, ये बाहर गई और ये अंदर आई, ये बाहर गई, ठीक है, और अंदर आई। तो वॉल्यूम ऑफ एयर एक्सपायर्ड और इंस्पायर्ड कब, during normal breathing, it is known as tidal volume. ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे सर ये जो ग्राफ है यहाँ पे यहाँ से ऊपर भी जा रहा है, तो बेटा वो अलग-अलग वॉल्यूम्स को एंड कैपेसिटीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। टाइडल वॉल्यूम क्या है, आपने सिंपल तरीके से ना फोर्स लगाया ना कुछ करा, आपने सांस छोड़ा, आपने सांस लिया, दैट इज आपका tidal volume, that is our tidal volume. ठीक है, वो हमारा सिंपल सा क्या होता है, टाइडल वॉल्यूम होता है। इसका अमाउंट मैंने आपको बता दिया कितना है, 500 एम एल। अच्छा, नेक्स्ट अपना क्या होता है, नेक्स्ट होता है हमारा इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। इसको आगे देख लेते हैं, I R V inspiratory रिजर्व वॉल्यूम। अब ये क्या है, ये क्या है? अब ये है देखो वॉल्यूम ऑफ एयर या एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ कह सकते हैं इसको, कलर चेंज करके लिखते हैं हम, एक्स्ट्रा अमाउंट किसका, ऑफ एयर, जिसको हम क्या कर सकते हैं, इंस्पायर कर सकते हैं। कैसे? Forcefully after normal inspiration, after normal inspiration. आपने नॉर्मली इंस्पायर किया, आपने नॉर्मली इंस्पायर करा, उसके बाद भी जो एक्स्ट्रा एयर, यानी कि आपने नॉर्मली, आपने टाइडल वॉल्यूम लिया, नॉर्मली इंस्पायर करा, उसके बाद फोर्सफुली आप कितना एयर इंस्पायर कर सकते हैं, that is our inspiratory reserve volume. जैसे कि यहाँ पे आप लोगों ने कहा गया, यहाँ पे अपना था, आ, I R V, देखो ये दे रखा है, ठीक है, ये यहाँ पे आपने क्या करा, ये आपका टाइडल वॉल्यूम है, आप इंस्पायर और एक्सपायर कर रहे हैं, आप सांस ले रहे हैं, चढ़ रहे हैं, एक्सपायर और इंस्पायर कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखो आपने क्या करा, इंस्पायर किया पहले यहाँ तक 500 एम एल एयर अंदर ली, ठीक है, और उसके बाद फोर्सफुली और इतनी एयर इंस्पायर कर ली, तो दिस पोर्शन, ठीक है, आपका ये जो पोर्शन होता है कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो पोर्शन होता है ये होता है हमारा inspiratory reserve volume I R V. इसका अमाउंट कितना होता है, इसका अमाउंट होता है 2500 से लेके 3000 एम एल, ये आपका I R V हो गया। अच्छा, अगर यहीं पे हमें ई आर वी की डेफिनेशन पूछ ले, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम की, तो क्या होगा, वो वॉल्यूम ऑफ एयर जिसको आप एक्सपायर कर सकते हैं फोर्सफुली, कब, आफ्टर नॉर्मल एक्सपायरेशन, यानी कि पहले आपने नॉर्मली एक्सपायर करा, ये देखिए पहले आपने नॉर्मली एक्सपायर करा, आपने इतनी सांस ली थी नॉर्मली, फिर आपने नॉर्मली एक्सपायर करा एंड उसके बाद फोर्सफुली आप यहाँ पे देखिए एयर निकाल रहे हैं, फोर्सफुली आपने यहाँ तक एयर निकाली, यहाँ तक, तो ये जो पॉइंट होता है, ये जो अमाउंट होता है, इट इज नोन एज, यहाँ से लेके यहाँ तक का, यहाँ से लेके यहाँ तक का, it is known as E R V, it is known as E R V. और कितना होता है ये अमाउंट हमारा, ये अमाउंट होता है हमारा thousand to eleven hundred M L, ठीक है, thousand to eleven hundred M L. तो तीन वॉल्यूम्स हमने पढ़ ली है, tidal volume, inspiratory reserve volume और expiratory reserve volume. Okay, tidal volume क्या था, वॉल्यूम ऑफ एयर जिसको हम इंस्पायर कर रहे थे, एक्सपायर कर रहे थे, कब, ड्यूरिंग नॉर्मल ब्रीदिंग। अगर आपने नॉर्मल ब्रीदिंग से ज्यादा एयर इंस्पायर कर ली फोर्सफुली, अगर नॉर्मल ब्रीदिंग जैसे एक नॉर्मल लेवल है 500 का लेवल है, ठीक है, मान लो कि, अ, यहाँ, यहाँ से लेके यहाँ तक का 500 का लेवल है, आपने इस 500 को लेवल को क्रॉस कर दिया तो अपना क्या हो गया, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम हो गया। 500 के लेवल से नीचे चले गए, ज़्यादा सांस निकाल दी तो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम हो गया, ठीक है। तो इन दोनों का डेफिनेशन आप को रिलेट करके लिख सकते हैं इजीली, कोई दिक्कत नहीं होगी। नेक्स्ट मूव करते हैं बेटा, अपना आता है फिर यहाँ पे क्या, रेसिडुअल वॉल्यूम। रेसिडुअल वॉल्यूम, अब देखो होता क्या है, आपने टाइडल वॉल्यूम निकाल दिया, आपने नॉर्मली एक्सपायर कर दिया, आपने ईआरवी निकाल दिया, आपने फोर्सबली भी एक्सपायर कर दिया, उसके बाद भी सर्टेन अमाउंट ऑफ एयर जो होती है हमारे लंग्स में रह जाती है, उसके बाद भी सर्टेन अमाउंट ऑफ एयर जो होती है हमारे लंग्स में रह जाती है, ठीक है। उसके बाद भी सर्टेन अमाउंट ऑफ एयर जो होती है, एयर जो होती है इट रिमेन इन लंग्स। उस एयर को हम क्या कहते हैं, उस एयर को हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं रेसिडुअल वॉल्यूम। ये देखिए, ये, ये पूरी की पूरी जो एयर है, इतना पोर्शन जो है इस एयर का, ठीक है। मैं इस रीजन को अगर हाईलाइट करना चाहूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये पूरी की पूरी जो एयर है, this is residual volume, क्योंकि ये देख सकते हो मैक्स, मैक्सिमम एक्सपायरेशन यहाँ तक था, अब इससे ज़्यादा मैक्सिमम एक्सपायरेशन हो ही नहीं सकता, बट उसके बाद भी कुछ एयर जो है अभी भी बच रही है, ठीक है। And this air is known as residual volume. ये लंग्स को बेसिकली कोलैप्सिंग से बचाती है, अपने एल्वियोलाई वगैरह जो होते हैं, ठीक है, इनको कोलैप्स करने से बचाती है, क्योंकि उसके अंदर ऑलरेडी क्या होता है, अपना रेसिडुअल वॉल्यूम प्रेजेंट होता है, तो ये अपना एल्वियोलाई को कोलैप्स करने नहीं देती, चिपकने नहीं देती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट काम है इसका यही। अच्छा, अब यहाँ तक अपनी वॉल्यूम्स थी, कौन कौन सी वॉल्यूम्स पढ़ ली? टाइडल वॉल्यूम, चलें, टाइडल वॉल्यूम हो गया, ठीक है, और हमारा हो गया कौन सा, inspiratory reserve volume, expiratory reserve volume और रेसिडुअल वॉल्यूम, चार हो गई हैं। अब हमारी रह गई हैं कुछ इंस्पायरेटरी कैपेसिटीज, उसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले क्या है, आईसी और इंस्पायरेटरी, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। अब देखो इंस्पायर करने की कैपेसिटी, इंस्पायर करने की capacity is basically inspiratory capacity. आपने नॉर्मल इंस्पायरेशन किया, या कह सकते हो आपने नॉर्मल एक्सपायरेशन करा, आपने सांस छोड़ी पहले। अब नॉर्मल एक्सपायरेशन करने के बाद, नॉर्मली एक्सपायर करने के बाद कितना आप एयर इनहेल कर सकते हैं forcibly, it is known as inspiratory capacity. Normal air expire करने के बाद, ठीक है, amount of air, amount of air जिसको हम क्या कर सकते हैं, फोर्सिबली इनहेल करते हैं, इनहेल कर सकते हैं या इंस्पायर कर सकते हैं, इट इज नोन एज क्या, इट इज नोन एज अपना इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। इसको हम क्या कहते हैं, इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे देखो, ये आपने नॉर्मल, नॉर्मल यहाँ से एक्स, एक्सपायर किया, आपने सांस निकाल ली, आपके नॉर्मली इंस्पायरेशन करा था तो 500 एम एल एयर थी, आपने वो निकाल ली। अब आप क्या करेंगे, इंस्पायरेशन करेंगे, आपने इंस्पायरेशन किया 500 एम एल तक, उसके बाद भी आप फोर्सफुली इंस्पायरेशन करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, ठीक है। एक मिनट रुकिए, एंड फोर्सफुल इंस्पायरेशन आपका कहाँ तक चला, यहाँ तक चला, मैक्सिमम इंस्पायरेशन। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं IC, inspiratory capacity. It is sum of, यहाँ पे आप देख सकते हैं आईआरवी प्लस टाइडल वॉल्यूम। तो आईआरवी प्लस टाइडल वॉल्यूम का ये होता है सम, ठीक है, आईआरवी प्लस टाइडल वॉल्यूम का होता है सम। एक बार फिर से मैं बता देता हूँ इस चीज को। आपने बेटा क्या करा, आपने यहाँ तक एयर जो थी एक्सपायर करी, आपने फिर एयर इनहेल करी पहले नॉर्मली एंड फिर फोर्सफुली। तो this is known as our inspiratory capacity. It is sum of tidal volume plus inspiratory reserve volume. Tidal volume कितना था, 500 था। इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कितना था, 2500 M L to, to 3000 M L. तो इन दोनों का अगर आप सम करते हैं तो कितना आ जाएगा अपना, 3000 टू 2500, सॉरी 3000 टू 3500 एम एल। ये लीजिए, ये अपना इंस्पायरेटरी कैपेसिटी आ गया 3000 टू 3500 एम एल, ठीक है। आगे चलें नेक्स्ट, यहाँ पे एक मिनट रुक जाओ, आगे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इंस्पायरेटरी कैपेसिटी ये हो गया, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी भी इसको यहीं पे मैं समझा देता हूँ, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी भी मैं यहीं पे समझा देता हूँ। एक्सपायरेटरी कैपेसिटी क्या होगा, इसका उल्टा होगा, EC is expiratory capacity. आपने क्या करा, नॉर्मली पहले एक्सपायरेशन करा, एक्सपायरेशन करने के बाद सॉरी नॉर्मली इंस्पायरेशन करा, इंस्पायरेशन करने के बाद आप एक्सपायर कर रहे हैं। देखो नॉर्मली आप लोगों ने क्या करा, यहाँ तक इंस्पायरेशन करा, अब आप एक्सपायर कर रहे हैं, ठीक है। आपने यहाँ तक इंस्पायरेशन करा, अब आप एक्सपायर कर रहे हैं तो क्या निकालेंगे, टाइडल वॉल्यूम निकालेंगे, एंड फिर फोर्सफुली एक्सपायर करेंगे तो क्या निकालेंगे, ईआरवी निकालेंगे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का इट इज आपका expiratory capacity, amount of air जिसको हम एक्सहेल कर सकते हैं कब, after normal inspiration. Normal inspiration के बाद अमाउंट ऑफ एयर जिसको आप फोर्सफुली एक्सहेल कर सकें, एक्सपायर कर सकें, it is sum of tidal volume plus ERV, which is approximately equal to a thousand to eleven hundred plus M L plus पाँच सौ, है ना। तो इट विल कम अराउंड कितना भाई, 1500 से 1600 M L. This is our EC, expiratory capacity. ये अपना क्या है, ईसी है, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी है। अच्छा ठीक है, अब इसके बाद अपना क्या बच गया है, एक एफआरसी बच गया है। तो एफआरसी को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, functional residual capacity. Functional residual capacity, वो अमाउंट ऑफ एयर जो रह जाती है लंग्स के अंदर कब, आफ्टर नॉर्मल एक्सपायरेशन। तो air left After normal expiration. Normal expiration में आप क्या निकालते हैं, सिर्फ टाइडल वॉल्यूम निकालते हैं। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का आपका क्या हो गया, एफआरसी हो गया, ठीक है। एफआरसी जो होता है हमारा सम होता है किसका, ईआरवी का एंड आरवी का, रेसिडुअल वॉल्यूम का और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम का। इट इज़ अराउंड कितना होता है हमारा, ये इसको अगर आप ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा बताइए। हमारा ईआरवी जो था वो कितना था, 1000 से 1100, ठीक है, और रेसिडुअल वॉल्यूम कितना था हमारा, वो था 1100 से 1200। तो अगर आप इसको ऐड करते हैं तो ये कितना बनेगा हमारा, इसको अगर हम ऐड करेंगे तो कितना बनेगा बेटा, 2100 से 2300 भी कह सकते हैं, है ना। या अगर आप इसको ऐड कर देंगे तो फिर वो अपना 2200 से वो हो जाएगा। तो अप्रॉक्सीमेटली इसको यूजुअली बुक्स में इसका अमाउंट जो होता है वो दिया जाता है कितना, 2300 एम एल। तो आप 2300 एम एल ही याद रखना, बुक में इसका नाम इतना ही दिया जाता है, ठीक है, 2300 एम एल। या आप इसको सिर्फ सिंपली क्या करो, रेसिडुअल वॉल्यूम से ऐड कर दो तो भी आपका इतना आंसर आएगा। जैसे कि अगर आपने यहाँ पे 1000 टू 1100 एम एल लिया और इसने आपने इसको ऐड करा 1200 से, तो आपका कितना आ जाएगा, 2200 से 2300 एम एल। तो 2300 is our F R C, functional residual capacity, ठीक है। ये अपना एक कैपेसिटी हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, फिर अपना आता है यहाँ पे वाइटल कैपेसिटी। वाइटल कैपेसिटी पहले इसको ग्राफ में देख लेते हैं, एक मिनट रुको, खाली ग्राफ है अपना यहाँ पे, ये साफ सुथरा है। ये देखो वाइटल कैपेसिटी बेटा, देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, it is sum of tidal volume, inspiratory volume and expiratory volume, ठीक है, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। तो बेसिकली आपने क्या करा, आपने क्या करा, आ, आपने एक फोर्स्ड एक्सपायरेशन करा, यानी कि आपने फोर्स्ड एक्सपायरेशन करेंगे आप तो क्या निकालेंगे, सबसे पहले, पहले नॉर्मल एयर निकालेंगे जितनी निकल सकती है, यानी कि टाइडल वॉल्यूम निकालेंगे। उसके बाद आप लोगों ने निकाली क्या, expiratory reserve volume. Forced expiration करने के बाद आप फोर्सफुली कितना इंस्पायर कर सकते हैं, आप फो-, आपने फोर्स्ड एक्सपायरेशन करा तो उसके बाद आप फोर्सफुली कितना इंस्पायर कर सकते हैं, दैट इज वाइटल कैपेसिटी। अब अपने फोर्सफुली इंस्पायर करेंगे तो इट इज़ वेरी ऑब्वियस, पहले तो ये वाली कमी पूरी करेंगे, यानी कि एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम वाली कमी पूरी करेंगे, एंड उसके बाद बेटा जी फिर आप क्या करेंगे, नॉर्मली इंस्पायरेशन करेंगे, उसके बाद नॉर्मली इंस्पायरेशन करेंगे, एंड वो नॉर्मल इंस्पायरेशन करने के बाद, एक मिनट रुक जाइए, एंड वो नॉर्मल इंस्पायरेशन करने के बाद आप फोर्सफुली इंस्पायरेशन करेंगे, आप फोर्सफुली इंस्पायरेशन करेंगे। एक बार फिर से आपने क्या करा, सबसे पहले स्टेप में, फर्स्ट स्टेप में आपने क्या करा, फोर्सफुली एक्सपायर करा। फोर्सफुली एक्सपायर करा तो आपने ये निकाला एंड आपने एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम निकाला, निकाल लिया। अब जब फोर्सफुली इंस्पायर करेंगे तो पहले इसकी कमी पूरी करेंगे, फिर टाइडल वॉल्यूम की, वॉल्यूम की कमी पूरी करेंगे, एंड आप तीसरे नंबर पे फोर्सफुली इंस्पायर कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि इंस्पायरेटरी वॉल्यूम भी लेंगे, तो अमाउंट ऑफ एयर जिसको हम इनहेल करते हैं आफ्टर फोर्स एक्सपायरेशन, ठीक है, air inhaled forcibly after forced expiration, ठीक है। तो वाइटल कैपेसिटी जो होता है it is sum of tidal volume plus ERV plus IRV. एक अपना यहाँ पे रह गया है क्या, टोटल लंग कैपेसिटी। तो टोटल लंग कैपेसिटी जो होता है अपना, यानी कि लंग के अंदर कितनी अकोमोडेट एयर करी जा सकती है, तो it is sum of, sum of basically vital capacity plus residual volume. तो आप इसको भी सॉल्व करके इजीली निकाल सकते हैं। This is our TLC, total lung capacity, ठीक है। इसको आप सॉल्व करके इजीली निकाल सकते हैं। कितना निकलेगा, पहले तो आप लोगों को निकालना पड़ेगा अपना क्या, वाइटल कैपेसिटी, है ना। तो वाइटल कैपेसिटी कितना निकलेगा, टाइडल वॉल्यूम इज फाइव हंड्रेड, तो कोई एक मिनट, फाइव हंड्रेड प्लस कितना हो जाएगा वो अपना आईआरवी, पच्चीस सौ से तीन हज़ार प्लस हज़ार से ग्यारह सौ एम एल। तो पहले इन दोनों को ही प्लस कर लें, ये हमारा कितना हो जाएगा अप्रॉक्सीमेटली छब्बीस सौ से कह लो उसको forty one M L plus पाँच सौ, ठीक है। अब इसको आप अगर ऐड करेंगे छब्बीस सौ नहीं होगा, ये छत्तीस सौ होगा, छत्तीस सौ, अब ठीक है, ठीक है। अब इसको आप ऐड करेंगे तो कितना आएगा, four thousand to approximately four point six M L, yes forty six hundred M L. तो ये आपकी वाइटल कैपेसिटी हो गई। एग्जाम में इस नंबर को प्रेफर किया जाता है, तो आप ये नंबर याद रखना। इसमें अगर आप बारह सौ ऐड कर देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा approximately eight and five eight double zero M L, और we can say approximately six litre. ये आपका होता है क्या, T L C, total lung capacity. तो ये अपना एयर का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट था, वॉल्यूम्स और कैपेसिटीज का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। इसके ऊपर एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर उठा करके देखें। खत्म करने से पहले क्लास एक क्विज करवा लेते हैं, ठीक है। तो आ जाते हैं जल्दी से हम क्विज पे।
चलिए, तो क्विज का पहला क्वेश्चन अभी आने वाला है अपनी स्क्रीन पे, ठीक है। ये देखो, ये रहा। During inspiration diaphragm and external intercostal muscles relax करती हैं, diaphragm and internal intercostal muscle relax करती हैं, diaphragm and external intercostal muscle contract करती हैं। इंस्पायरेशन आप लोगों को सांस लेनी है, अब सांस लेनी है तो अंदर वॉल्यूम ज़्यादा होनी चाहिए। अंदर वॉल्यूम आप ज़्यादा कैसे बना सकते हैं? अंदर वॉल्यूम ज़्यादा हम कैसे बना सकते हैं? लंग्स को बड़ा कर दें। अब लंग्स को कैसे बड़ा कर सकते हो ये बताओ। नेक्स्ट पे आते हैं, exchange of gases in alveoli of lungs takes place by, ये क्वेश्चन तो काफ़ी इजी हो गया। EXCHANGE OF GASES जो होता है एल्वोलाई और लंग्स के बीच में वो कैसे होता है, ये आप लोगों को यहाँ पे बताना है, ठीक है। EXCHANGE OF GASES between alveoli and lungs कैसे होता है ये हमें लोगों को बताना है। ओके, तो टाइम यहाँ पे हो चुका है। सबसे पहले यहाँ पे देखो EXCHANGE OF GASES बेटा, तो ये तो ईजी था, बाय सिंपल डिफ्यूजन। जहाँ पे हो सकता है आप लोगों को थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो मैंने क्या बोला यार, इंस्पायरेशन करवाना है, वॉल्यूम, या कह सकते हो एयर अंदर लेकर आनी है, एयर अंदर लानी है। एयर अंदर कब आएगी? जब लंग्स की वॉल्यूम जो है बढ़ेगी, लंग्स की वॉल्यूम में इंक्रीज आएगा। लंग्स की वॉल्यूम इंक्रीज कैसे होगी? जब लंग्स जो है ये आउटवर्ड मूव करेंगे, लंग्स जो है हमारे आउटवर्ड मूव करेंगे। आउटवर्ड कब मूव करेंगे या कैसे मूव करेंगे? जब हमारे आ, कह सकते हैं external intercostal muscles and diaphragm जो है, डायफ्राम जो है ये बाहर की तरफ मूव करें या आउटवर्ड और डाउनवर्ड मूव करें, आउटवर्ड और डाउनवर्ड। और ये कब मूव करते हैं? जब इनकी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को, ये ब्रीदिंग वाले कॉन्सेप्ट को पूरे को मैं समझाऊँगा, तो आप लोगों को ये सारी चीज़ों में कंफ्यूजन होगी नहीं कभी भी, तो उसको भी मैं समझा दूँगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। बट नेक्स्ट क्लास में तो आप लोगों से मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye and thank you so much.